बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Dear student, welcome to the Math World Knowledge. Dear student, Math World Knowledge आज आपके सामने vector analysis का chapter नंबर थ्री और एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन discuss करेगा। क्वेश्चन नंबर वन है, evaluate limit t approaches to t naught sine square of t I cap plus twenty-five t three of j cap plus ten t into k cap। हमने इसको सॉल्व आउट करना है। कल मैंने आपको बताया था कि जब हम इस प्रीवियस लेक्चर के अंदर लिमिट अप्रोच करते हैं t approaches to t naught, तो वो उस फंक्शन की जगह पर लिमिट आ जाया करती है। Limit t approaches to t naught sine square of t into I cap plus twenty-five into limit t approaches to t naught t approaches to t naught t raised power three plus limit t approaches to t naught tan of t into k cap। तो डियर स्टूडेंट, ये बन जाएगा sine square t converted to t naught into I cap plus twenty-five t converted to t naught raised power three plus ten t converted to t naught into k cap into j cap. Answer of this question. Next question है, evaluate limit t approaches to pi sine of pi uh, sin t I cap plus cos of t into j cap plus cot of t into k cap। इसको सॉल्व आउट करना है, हमने लिमिट अप्लाई करनी है t approaches to t naught। तो डियर स्टूडेंट, इसको हम लिखेंगे limit t approaches to t naught into the function sin t तो t approaches to t naught into I cap plus limit t approaches to cos of t plus limit t approaches to pi cot of t into k cap j cap I cap। तो डियर स्टूडेंट, इस लिमिट का रूल होता है, ये उसके अंदर अप्लाई हो जाती है। तो ये बन जाएगा limit t approaches to pi sine of t into I cap plus limit t approaches to pi into cos t j cap। ये लीनियर लीनियर फॉर्म है अप्लाई करने का लिमिट का। Limit t approaches to pi cot of t into k cap। तो डियर स्टूडेंट, अब आपको पता होना चाहिए ये कन्वर्ट हो जाएगा साइन पाई में, sine pi into I cap, ये कन्वर्ट हो जाएगा cos pi into j cap, और लास्ट वाला कन्वर्ट हो जाएगा cot pi into k cap। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको पता होना चाहिए साइन पाई की वैल्यू जीरो होती है, कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन होती है और कॉट पाई की वैल्यू अनडिफाइंड होती है। तो जैसे हम इनकी वैल्यू फाइंड आउट करते हैं तो ये बन जाएगा sine pi zero, Cos pi minus one और कॉट पाई इन्फिनिटी। अगर इन्फिनिटी में माइनस वन और जीरो ऐड करें तो आंसर इन्फिनिटी आ जाता है। अगर इसको हम मॉड निकालते हैं तो आपको पता है ये बन जाएगा मॉड इसका स्क्वायर यानी जीरो का स्क्वायर, वन का स्क्वायर और इन्फिनिटी का स्क्वायर का स्क्वायर रूट। इन्फिनिटी का स्क्वायर का स्क्वायर रूट लें तो हमारे पास आंसर जो है वो इन्फिनिटी आता है और वो अनडिफाइंड है। इसका मतलब इस क्वेश्चन को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, आप इसको मॉड फाइंड करना है। जब हम इसको मॉड फाइंड करेंगे तो sine square t cos square t one होता है और कॉट टी हमारे पास जब उसमें वैल्यू पुट करते हैं वन प्लस इन्फिनिटी तो आंसर इन्फिनिटी आता है। इन्फिनिटी का स्क्वायर लें तो इन्फिनिटी आता है। इन्फिनिटी डियर स्टूडेंट एक ऐसा नंबर है, अगर हम बात करते हैं इन्फिनिटी की तो इन्फिनिटी में अगर कोई चीज माइनस हो रही हो तो आंसर इन्फिनिटी। इन्फिनिटी में कोई भी चीज सम नंबर ऐड हो रहा हो तो भी इन्फिनिटी। इन्फिनिटी का स्क्वायर लें तो भी इन्फिनिटी, इन्फिनिटी का स्क्वायर रूट लें तो भी इन्फिनिटी। तो इन्फिनिटी एक ऐसा नंबर है उसमें कोई चीज ऐड करें, सब्ट्रैक्ट करें, मल्टीप्लाई करें या उसका स्क्वायर रूट लें, इन्फिनिटी इन्फिनिटी रहती है। तो डियर स्टूडेंट अब हम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर थ्री है। If the vector function f of t is equal to a plus b into sin t divided by t into I cap plus three cos t into j cap plus sixteen b into tan t over t into k cap। यहाँ पे एक बात लिखी हुई है कि t is not equal to zero। अगर हम बात करें six i plus three j plus sixty four k into, यहाँ पर एक बात लिखी हुई है t is equal to zero। तो डियर स्टूडेंट इन दो बातों को मद्देनजर रखते हुए हमें पता भी चल रहा है कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो जब हम बात कंटिन्यूअस की करते हैं तो हमारे जहन में एक प्रॉपर प्रोसीजर जो है वो डिवेल्प हो जाता है। क्या प्रोसीजर है कि कंटिन्यूअस बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले तो हमें लेफ्ट हैंड लिमिट की ज़रूरत होगी, उसके बाद हमें राइट हैंड लिमिट की ज़रूरत होगी, उसके बाद हमें वैल्यू की ज़रूरत होगी। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि जो फंक्शन हमें गिवन है उस फंक्शन के अंदर f of t जो फंक्शन दिया हुआ है उसमें जो कंडीशन है वो कहता है t is not equal to zero. तो डियर स्टूडेंट, जब हम बात करते हैं कि t हमारा ज़ीरो नहीं है, इसका मतलब हुआ या तो t हमारा ज़ीरो से बड़ा है या तो t हमारा ज़ीरो से छोटा है। तो हमें अपना मकसद हासिल हो गया। हमारा मकसद क्या था कि हमने लेफ्ट हैंड लिमिट को फाइंड करना है। लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होती है? जिसमें हमारा फंक्शन जो है वो ज़ीरो से छोटा हो तो लेफ्ट हैंड लिमिट, और अगर हमारा फंक्शन की वैल्यू t zero से बड़ी हो तो राइट हैंड लिमिट। इसका मतलब, और इक्वल की उसने बता दी है, इसका मतलब इसको हम वैल्यू के लिए चेक कर लेंगे और इसको लेफ्ट एंड राइट दोनों के लिए चेक कर लेंगे। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है, फंक्शन हमें एक दिया हुआ है, फंक्शन हमें एक दिया हुआ है, लेकिन फाइंड हमने दो बातें करनी है, एक लेफ्ट हैंड लिमिट और एक राइट हैंड लिमिट। तो जब फंक्शन हमारे पास, नोट कर लें, जब एक ही फंक्शन हो तो फिर हम उसकी लेफ्ट हैंड लिमिट निकालना चाहें, राइट हैंड लिमिट निकालना चाहें तो कोई जरूरत नहीं है निकालने की। इन दोनों से सिर्फ हम एक ही नंबर निकालते हैं जिसे लिखते हैं लिमिट। तो हमें पता चला कि जब हमें एक फंक्शन दिया हुआ है और हमें रिक्वायर्ड लेफ्ट भी है राइट भी है, तो फिर हमारे पास फार्मूला कुछ यूं बनेगा, value is equal to the limit. अब लिमिट क्या है, वो t approaches to zero है और limit t approaches to zero है। तो ये वाला रूल हम इस फंक्शन के ऊपर अप्लाई करेंगे तो वहां से हम a और b की वैल्यू जो है वो बड़ी आसानी से फाइंड कर लेंगे। तो डियर स्टूडेंट, इसका जो प्रॉपर फार्मूला बनता है जिसके अंदर आपने वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है वो बनती है value is equal to limit. यहां पे वैल्यू किसको अप्रोच करती है, t approaches to zero. यहां पे वैल्यू किसको अप्रोच करती है, t approaches to zero. तो इसको मैं एक स्टेरिक इक्वेशन का नाम देता हूं। तो अब हम इसकी वैल्यू फाइंड करते हैं। Value is equal to f of zero. हम देखते हैं t की वैल्यू किसमें जीरो थी, six i plus three j plus six four into k। तो ये पूरी की पूरी वैल्यू हमने निकाल ली। तो इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम देते हैं। अब हम इसकी लिमिट फाइंड करते हैं। Limit at t approaches to zero of the function f of t, इसका मतलब हुआ कि लिमिट बराबर आएगा t approaches to zero, function हमारे पास आ जाएगा a plus b into sine t over t into I cap plus three cos, इसको भी लिमिट अप्लाई करते हैं, बल्कि फंक्शन भी इसी तरह लिखा जाएगा three cos t into j cap plus sixteen b into tan t over t tan t over t into k cap। तो डियर स्टूडेंट, अब हम लिमिट अप्लाई करते हैं। ये बन जाएगा a plus b into limit t approaches to zero sine t over t into I cap plus three limit t approaches to zero into cos t plus sixteen b into limit t approaches to zero tan t over t into k cap। तो डियर स्टूडेंट, आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा कि limit t approaches to zero हो, साइन t over t हो, तो उसका आंसर वन होता है। Limit x approaches to zero sine x over x equal to one होता है। और ये बात आपने एफ एस सी mathematics और chapter नंबर वन के अंदर सेकेंड ईयर मैथ में पढ़ा था। तो आइए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो ये बन जाएगा a plus B और इसकी value one plus three cos zero one होता है इंटू जे और इधर हमारे पास i plus sixteen b. Dear student, जब हम बात टेन की करते हैं तो टेन को मैं लिख सकता हूं limit t approaches to zero sine t over t multiply limit t approaches to zero one over cos t into k cap. क्योंकि डियर स्टूडेंट आप जानते हैं कि टेन होता है साइन ओवर कॉस के, तो इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा साइन ओवर कॉस टेन और ये वाला टी वन ओवर टी की फॉर्म में। ये मैंने इसलिए लिखा है कि डियर स्टूडेंट ये एक प्रॉपर फार्मूला बन जाए, a plus b into i plus three into j plus sixteen b into one multiply one over one into k. तो डियर स्टूडेंट ये एक इक्वेशन बन गई, a plus b into i plus three into j plus sixteen b into k. इसे मैं इक्वेशन नंबर टू को नाम देते हूं। इक्वेशन वन और टू को इस स्टेरिक में दर्ज करते हैं। तो वन और टू की वैल्यू हम स्टेरिक में दर्ज करते हैं। हम लिखते हैं from equation one and two in asterisk. तो वैल्यू हमारे पास क्या है, six i plus three j plus sixty four k is equal to limit क्या है, a plus b into i plus three into j plus sixteen b into k. तो डियर स्टूडेंट अब हम कंपेयर करेंगे, comparing the coefficient of X, I, J and K. I, J और के को जब मैं कंपेयर करूंगा तो डियर स्टूडेंट I आई से कैंसिल, सिक्स बराबर आ जाएगा ए प्लस बी के, और जे जे से कट के थ्री थ्री से कट गया, सिक्सटीन सिक्सटी फोर बराबर आ जाएगा सिक्सटीन बी के। तो यहां से बी की वैल्यू निकालें, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन फोर जा, तो फोर वैल्यू आ गई बी की। ये बी की वैल्यू इसमें दर्ज करते हैं, sixteen plus A plus four, sixteen minus four is equal to A, तो टू ए की वैल्यू हमें हासिल हो गई और फोर बी की वैल्यू हमें हासिल हो गई। तो डियर स्टूडेंट इस तरह हमारा आज का लेक्चर कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद है कि आपको इस लेक्चर की समझ आ चुकी होगी। Thanks for watching, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।